कुरिक शेत्र से दो बार सांसर्द रह चुके नवीन जिंदल आज पोलिंग बोथ पहुंच चुके हैं अपनी धर्म पत्नी के साथ वोट डालने के लिए और उने से बातचीत करते हैं जी नवीन जी दो बार सांसर्द रह चुके हैं इस बार हेट्रिक बन पाएगी या नहीं देखिए मुझे पूरा विश्वाश है और जिस तरह से हमने काम किया है लोगों की मैंने पिछले 10 साल लोगों की सेवा की है मैंने की है हमारी पार्टी ने की है सब भी लोगों ने मिलके की है तो जिस तरह से पिछले एक डिड़ महिने में जिस तरह से कैमपेणिंग के अंदर लोगों का समर्थन और आशिरवाद मिल रहा है मैं पूरी तरह से आशिरवाद कॉंग्रेस पार्टी को मिलेगा लोगों का आशिरवाद मुझे मिलेगा और अवश्य ही हमारी हैट्रिक बनेगी आपका क्या कहना है मोधी वेव के ओपर यहां पर काम करेगी वो देखिए मोधी वेव जिसका आप बात कर रहे हैं वो मीडिया में ज़्यादा है अगर आप जमीनी हकीकत देखेंगे तो वहाँ पर कोई इस तरह की कोई वेव नहीं है और हर्याना के लोग जो हैं बहुत मजबूत हैं वो किसी मीडिया में चलने वाली वेव में बहने वाले भी नहीं है उन्होंने मजबूती के साथ 2004 में कॉंग्रेस पार्टी का साथ दिया 2009 में कॉंग्रेस का साथ दिया और आप देखेंगे कि उनके निर्णे वो गलत नहीं थे और आज 2014 में भी हर्याना की जनता कॉंग्रेस पार्टी के साथ मजबूती के साथ खड़ी है